Hello friends, welcome back to my channel. और हमारी आज की रेसिपी है mushroom Chilli. आज हम mushroom Chilli बनाएंगे, वो भी बहुत ही सरल तरीके से। आप इसे घर पर ही बना सकते हैं बिना किसी झंझट के। ये तुरंत बन जाएगा और खाने में बिल्कुल इसका टेस्ट रेस्टोरेंट टाइप का ही रहेगा। यहाँ पर मैंने लिया है चार बड़े चम्मच मैदा और चार बड़े चम्मच अरारोट की, दोनों बराबर करके लेना है। आप चाहें तो किसी एक से भी बना सकते हैं, सिर्फ मैदा से भी बना सकते हैं, सिर्फ अरारोट से भी बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ दोनों लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा गोलकी पाउडर, लगभग हाफ छोटे चम्मच। अगर गोलकी पाउडर नहीं है तो आप थोड़ी सी काली मिर्च को कूट करके भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, नमक बिल्कुल हल्का सा, क्योंकि आगे जो चीज़ें पड़ेंगी उसमें भी नमक होगा। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको घोलेंगे। धीरे धीरे पानी डालते जाए और इसका घोल तैयार करें, इसमें गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। तो पहले इसको धीरे धीरे डाल करके इसमें अच्छे से मिला लेते हैं। आप चाहें तो एक चम्मच यहाँ पर अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो घोल तैयार है। यहाँ पर मैंने मशरूम को अच्छे से साफ़ करके इसे काट करके तैयार कर लिया। इसकी जो डंठल होती है उसे काट करके हटा देना है। आप इसे किसी और चीज़ में यूज कर सकते हैं या फिर इसी में बाद में मिला सकते हैं, लेकिन तलने के टाइम इसका डंठल हम हटा देंगे और इसे घोल में मिला देंगे। जो बड़े पीस के मशरूम थे उसे मैंने दो भागों में कट कर लिया है और जो छोटे साइज़ के थे उसे मैंने ऐसे ही रहने दिया है। तो आप इसका साइज़ अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे, सभी में कोट हो जाना चाहिए। इसका जो घोल है वो मशरूम में अच्छी तरह से कोट हो जाए। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे कि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए अब इसको फ्राई करते हैं। तो मैंने यहाँ पहले ही तेल गर्म करके रखा है और इसमें हम एक एक पीस करके डालते जाएंगे और इसे अच्छे से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक में हम फ्राई करेंगे। ये बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी हो जाना चाहिए। आप इसे फ्राई करने के लिए कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे सरसों तेल यूज़ किया है। तो इसमें मैं सबको अच्छी तरह से डालूंगी और अच्छे से फ्राई करूँगी। इसे फ्राई करने के टाइम थोड़ी सी सावधानी रखें, इसे छींटे पड़ते हैं क्योंकि मशरूम पानी छोड़ता है। तो इसे अच्छी तरह से पलट करके हम दोनों साइड से फ्राई करेंगे। ये हर तरह से लगभग अच्छे से फ्राई हो जाना चाहिए। तो बीच बीच में से हम पलटते रहेंगे। इसमें अब हल्का सा कलर आने लगा है, मतलब यह तैयार हो रहा है। तो इसे थोड़ा सा और फ्राई करेंगे और इसे निकाल लेंगे हम।
तो ये रेडी हो गया है, इसे एक एक करके हम निकाल लेते हैं और इसे एक प्लेट में रख लेते हैं। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। तो मशरूम चिल्ली बहुत पसंद है, पर आपका फेवरेट चिल्ली कौन सा है ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो मैंने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल कट करके रखे हैं, इसमें गाजर है, शिमला मिर्च है, प्याज है। तो मैंने सेम कढ़ाई ली है और उसमें मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च कुछ। आपको जितना तीखा पसंद है आप उतना मिर्च डालें। और कोशिश करें कि आप जब चिल्ली बनाएं या फिर कोई भी चाइनीज़ फूड बनाएं तो आप लोहे के ही कढ़ाई में बनाएं, उससे बिल्कुल आपको रेस्टोरेंट वाला फीलिंग आएगा, क्योंकि उससे थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर उसमें ऐड हो जाता है। तो अब इसमें सभी वेजिटेबल को डाल करके मैं इसे अच्छे से फ्राई करूँगी। इसे ऐसे ही चलाते हुए एक दो मिनट तक हम फ्राई करेंगे हाई फ्लेम में ही। इसमें भी हम कुछ नहीं डालेंगे, पहले इसे थोड़ा सा भून लेते हैं, उसके बाद इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक और लहसुन कूट करके, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी ले सकते हैं, एक एक चम्मच। इसे भी डाल करके अच्छे से भूनेंगे। हमें वेजिटेबल को बस हल्का सा भूनना है, इसको पकाना नहीं है। अब इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो इसमें मैं डाल रही हूँ लगभग हाफ चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसे भी हल्का सा मिक्स कर देते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी रेड चिली सॉस। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें एक चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस, एक चम्मच विनेगर और दो बड़े चम्मच टोमेटो केचप या टोमेटो सॉस। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक डालने के टाइम ध्यान रहे कि मैंने यहाँ पे पहले भी नमक डाला था और सॉस जो होती है उसमें भी नमक होती है हल्का, तो फिर नमक कम ही डालेंगे। तो इसे एक बार और अच्छे से भून लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और उसके बाद में हमने जो फ्राई करके रखी है मशरूम उसको मिला देंगे। इन सबको डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा देर के लिए इसे हम भूनेंगे। बस तैयार है मशरूम चिल्ली। है ना, बिल्कुल इजी बनाना इसे। तो अब आप भी इसे घर पर बनाइए और ट्राई करिए और इसका टेस्ट कैसा लगा ये मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में एक नए वीडियो में।